Hi guys this is electrical and substation Guru और अब कुछ ही दिन बचे हैं जब आपका ये 220 ट्वेंटी के सबस्टेशन जो है, जो आप इस चैनल के माध्यम से लगातार वीडियो में आप देखे होंगे कि डे वन से day thirty two day thirty four कि किस प्रकार से जो है आपका जो सबस्टेशन का निर्माण किया गया है, इस टू ट्वेंटी के सबस्टेशन का निर्माण। और अब जो है यह पूरी तरह से सेट हो चुका है, जिसमें जो जितने भी टेस्ट लिए जाने थे सीआरएम टेस्ट लिए जाने थे टेन डेल्टा टेस्ट और मेगा टेस्ट जितने भी टेस्ट लिए जाते थे, जो इस चैनल में मैंने आपको वीडियो में आपको आप तक पहुँचाया हुआ हूँ कि किस प्रकार से जो टेस्ट लिए जाते हैं। तो ये सभी टेस्ट अभी जो है लिए जा चुके हैं। अब जो है इसको जंपर कनेक्ट किया जा रहा है। जैसे मतलब उस साइड जो आपका चार्ज लाइन है, वहाँ से इसको जो है जंपर कनेक्ट करके जब इसमें लाइन को फिर उसको चार्ज किया जाएगा, तब इसमें भी अब आपका चार्जिंग जो है फ्लो होने लगे मतलब आपका करंट वोल्टेज जो है भी फ्लो होने लगेंगे। ठीक है? तो अभी मैं आपको उसी साइड ले जाने वाला हूँ कि किस प्रकार से जो है जंपर को कनेक्ट किया जा रहा है। ठीक है? किस प्रकार से दूसरे लाइन में शटडाउन लिया गया है, जिसके माध्यम से जब उसमें चार्ज नहीं फ्लो हो रही है, उसके बाद जो है इसको कनेक्ट किया जाएगा आपके इसके जंपर को, कंडक्टर को। ठीक है तो अभी हम नीचे चलते हैं और देखते हैं कि क्या क्या जो हिस्सा है वो कनेक्ट किया जा रहे हैं, किस प्रकार से जो अभी टेस्टिंग प्रक्रिया है जो कंप्लीट हो चुका है और कुछ कुछ कंप्लीट कोई होना बचा है। ठीक है, उसके बारे में हम दिखाएँगे कि जो वायरिंग वायरिंग के अभी किए जा रहे हैं, जैसे कि आप यहाँ पर नीचे देख पा रहे होंगे कि जो आपका मार्शलिंग बॉक्स है, जो आपका हाई मास्ट का कनेक्शन है, जैसे कि आप देख सकते हैं चारों तरफ़ जो आपका हाई मास्ट लगाए गए हैं, इन सब का भी कनेक्शन पूरी तरह से किया जा चुका है। और जिस प्रकार से पूरे ग्राउंड में जो है गिट्टी स्विच यार्ड में आपके गिट्टी बिछाए जा चुके हैं, सभी प्रकार से क्योस्क में जो है कनेक्शंस हो चुके हैं। तो इन सबको मैं आपको अभी दिखाने वाला हूँ। तो अभी चलते हैं हम अपन उस साइड जहाँ पर अभी आपको जो जंपर है वो कनेक्ट किया जा रहा है, मूस कंडक्टर कनेक्ट किए जा रहे हैं, आपके इंसुलेटर कनेक्ट किए जा चुके हैं। तो चलते हैं उस साइड। पर हम लोग जो है आगे हैं नीचे, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो आपका जंपर है उसको जो है यहाँ पर इंसुलेटर से आपका कनेक्ट कर दिया जा चुका है। अब इसके बाद सेकेंडरी इंसुलेटर जो आपके इस साइड जो है चार्ज लाइन है वहाँ पर इसको कनेक्ट किया जाएगा। तो उस साइड में भी जो है वर्क किए जा रहे हैं, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ और अभी आगे चल के वहाँ पर भी आपको ले जाऊँगा कि किस प्रकार से वहाँ पर जो वर्क किए जा रहे हैं। तो चलते हैं उस साइड भी, जैसे कि देख लेते हैं। तो यहाँ पर भी मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ वीडियो में कि यहाँ पर जो है मूस कंडक्टर का यूज़ हुआ है और आपके इंसुलेटर जो लगाए गए हैं वो पंद्रह सोलह के बीच में लगाए गए हैं। और यहाँ पर अभी से इसको पूरे जंपर को जो है फिक्स करके रखा जा चुका है, आपके इंसुलेटर को फिक्स करके रख दिया गया है, ताकि अब जब इसको प्रोसेस किया जाएगा तो इसको डायरेक्ट आपके यहाँ पर जो है जोड़ दिया जाएगा। ठीक है, जंपर से कनेक्ट कर दिया जाएगा, जिससे कि लाइन जो आपके इसमें प्रवाहित हो रही थी आपके टू ट्वेंटी के भी साइड में, उसके बाद जो है आपके इस साइड को भी वो फ्लो होगी लाइन, ठीक है, जिससे इस साइड भी आपका चार्ज होने लग जाएगा। तो इस प्रकार से वर्क किए जाने हैं। तो मैं आपको दिखाऊंगा आने वाले वक्त में भी जब इसको चार्ज किया जाएगा, आज तो इसका कनेक्शंस किए जाने हैं, ठीक है, तब तक और देखते हैं आगे क्या क्या प्रोसेस होता है। मेगर क्योंकि वहाँ पर लिए जा रहे हैं आप। इस टू ट्वेंटी के भी सबस्टेशन में जो आपका इंसुलेटर का यूज़ हुआ है, मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ कि कितने इंसुलेटर का आप यूज़ किया गया है, आप खुद ही काउंट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर तीन, तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह, तो यहाँ पर जो है पंद्रह जो आपका इंसुलेटर है उसका यूज़ किया गया है।
और ये सब जो है आपके मूस कंडक्टर हैं और इसके जो अटैच करने के लिए जिसका उपयोग किया जाता है तो ये वो चीज़ है, ठीक है। इसको अटैच करने के लिए उपयोग किया जाता है और ये इसको लटकाने के लिए है। जैसे कि वहाँ पर ऊपर में देखे होंगे कि किस प्रकार से जो वो आपके जो ट्रेंच है उसमें जो लटके हुए हैं, तो इसको जो है लटकाने के लिए उपयोग किया जाता है। तो इस प्रकार से जो अभी उस साइड का जो जंपर है वो जो कल लगाया जा रहा था वो पूरा तरह से लगाया जा चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं। उसका वीडियो मैं आपके पास सेंड नहीं कर किया हूँ क्योंकि थोड़ा वर्क आ गया था। तो इस वाले जो आपका जंपर जब कनेक्ट किए जाएंगे तो उसका मैं आपको वीडियो इसी चैनल पर सेंड करूँगा, ठीक है। उसको भी वैसे ही लटकाया गया है जैसे कि आपने बाकी इक्विपमेंट्स को देखे होंगे, जैसे इस साइड का बस बार का लटकाए हुए देखे होंगे, या फिर और भी बहुत सारे वीडियो मैंने डाले हुए हैं इसी चीज़ के लिए, तो आप वहाँ पर भी जाकर विजिट कर सकते हैं। सेम उसी तरह से इसको भी, इस प्रोसेस को भी किया गया है, ठीक है। तो अभी इसको भी किया जाएगा तो उसको मैं आपको बाद में सेंड कर दूंगा वीडियो को। तो इसी प्रकार से जो है अब जैसे इसको जो चार्ज सबस्टेशन से इसको जब कनेक्ट कर दिया जाएगा है इसके जंपर को, तो अब क्या होगा, जब इसको चार्ज किया जाएगा तो आपका जो फ्लो है, जो वोल्टेज फ्लो है, तो आपका इस सबस्टेशन में आ जाएगा और यह सबस्टेशन भी चार्ज होने लगेगा। और इसको जो सप्लाई कहाँ से प्रोवाइड किया जा रहा है, जैसे कि उस साइड जो है फोर हंड्रेड साइड आ रहा है आपका, और यहाँ से इस तीन सौ पंद्रह एम ट्रांसफार्मर से स्टेप डाउन होकर टू ट्वेंटी आपका आ रहा है। तो इसके माध्यम से ये जो है डायरेक्ट आपके इस बस बार के माध्यम से फिर यहाँ आ जाता है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस, मिलते हैं जब चार्ज डे में, जब इसको जो है चार्ज किया जाएगा तो उस समय मैं आपको वीडियो बनाकर और सेंड करूँगा, ठीक है। तब तक के लिए गुड बाय।